नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। आज हम लोग बात करने वाले हैं Ebrahim Raisi के बारे में। आखिरकार इस व्यक्ति को तेहरान का कसाई क्यों कहा जाता है? ऐसा क्या कर दिया इसने कि अमेरिका ने इसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया था? और हाल ही में इजराइल के ऊपर यह आरोप लग रहे हैं कि इजराइल की जो मोसाद है उसके कुछ इंटेलिजेंस के यूनिट्स के जो आदमी थे वो ईरान के अंदर इतना एक्टिव थे कि उनको पल पल की यह खबर थी कि Ebrahim Raisi कहां पर जा रहे हैं, और जैसे ही वो अजरबैजान की एक विजिट से लौटते हैं तो उनका helicopter crash हो जाता है। खास बात यह भी थी कि तीन हेलीकॉप्टर साथ में थे, लेकिन फिर भी वही हेलीकॉप्टर क्यों क्रैश हुआ और Ebrahim Raisi उसके अंदर मारे गए। और भारत की तरफ से फ्यूनरल के अंदर जगदीप धनखड़ हिस्सा लेने वाले हैं। इन सब बातों से परे आज हम लोग बात करने वाले हैं कि तेहरान का कसाई आखिरकार Ebrahim Raisi को क्यों कहा जाता है। बड़ा ध्यान से सुनिएगा आप लोग, क्योंकि ये लाइफ के लिए एक लेसन्स भी हो सकते हैं। हम अपनी जीवन के अंदर कई ऐसी गलतियां करते हैं, खुद को इतना Supreme Leader समझते हैं, खुद के निर्णय को हमेशा हम लोग सही समझते हैं और ये समझते हैं कि हमारे द्वारा जो निर्णय लिया गया है वो हमेशा सही होगा। बात करते हैं हम लोग Ebrahim Raisi के बारे में। ये जो फोटो आप लोग यहां पर देख रहे हैं ये 1979 की है। इस समय Ebrahim Raisi की जो उम्र है वो 19 साल की रही थी। 19 साल के अंदर रजा पहलवी का ये विरोध करने वाले एक नेता के रूप में उभरे थे। और आप लोग देखिए कि नेता हमेशा वही बनता है जो कि विरोध करता है। Ebrahim Raisi ने 1989 के अंदर रजा पहलवी का इतना विरोध किया कि रजा पहलवी को उस पद से हटना पड़ा था। लेकिन कुछ समय और बीतता है और वक्त आता है 1988 का, 1988 का। 1988 के अंदर जब ईरान के Supreme Leader खामेनेई जब बनते हैं, खामेनेई के बनने के बाद Supreme Leader तो खामेनेई थे, लेकिन वहां पर दो पद होते हैं, एक तो Supreme Leader और एक डेप्यूटी Supreme Leader. तो जो डेप्यूटी पद मतलब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का पद मान लीजिए, तो वहां पर जो राष्ट्रपति थे वो तो खामेनेई थे, लेकिन डेप्यूटी Supreme Leader के जो पद पर थे उस समय मुंतजिर थे। मुंतजिर उस समय ये मान के चलिए कि बहुत पावरफुल इंसान थे, लेकिन इतने कोई खासा उनकी चलती नहीं थी। होता क्या है कि 1988 के अंदर एक संगठन था जो कि ईरान को पूरी तरीके से मुस्लिम नियमों पर चलाने के खिलाफ था।
ऐसे 5000 राजनीतिक जो कैदी हैं उनके ऊपर यह आरोप लगता है और फिर उनको मौत की सजा दी जाती है। इस मौत की सजा देने के अंदर चार सदस्यों की कमेटी गठित होती है और उस कमेटी के अंदर जो सर्वे सर्वा थे वो Ebrahim Raisi थे और Ebrahim Raisi के रिकमेंडेशन पर ही उन 5000 राजनीतिक कैदियों को मौत की सजा दी गई थी। इस बात का खुलासा तब होता है जब 2016 के अंदर मुंतजिर, जो कि डेप्यूटी Supreme Leader थे, उनके एक परिवारजन की ऑडियो जो रिकॉर्डिंग है वो लीक होती है और उसमें इस बात को एक्सेप्ट किया जाता है कि उस समय मुंतजिर इस बात के खिलाफ थे कि 5000 राजनीतिक कैदियों को आखिरकार मौत की सजा क्यों दी गई है। और इस बात को लेकर अमेरिका भी बड़ा परेशान था और अमेरिका ने Ebrahim Raisi के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया कि वो कभी भी अमेरिका के अंदर विजिट नहीं कर पाएंगे। चलिए बात करते हैं कि इनका आगे पॉलिटिकल करियर जो है वो कैसा रहा है। अगर आप लोग चैनल के ऊपर नए हैं तो जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए, ये चैनल बहुत बेहतरीन कंटेंट को आप लोगों के सामने यूं ही अवेलेबल करवाता रहेगा। यहां पर ये जो फोटो के अंदर आप लोग लोगों का एक हुजूम देख रहे हैं, केवल फोटो ही आप लोगों को दिख रही है, ये तमाम उन लोगों की है जिनको 5000 लोगों को मौत की सजा सुनाई गई थी। और इसी के बाद में Ebrahim Raisi कसाई कहने लग गए थे तेहरान के। थोड़ा सा मैं इस बात को आगे बढ़ाता हूं कि आखिरकार Ebrahim Raisi यहां तक पहुंचे कैसे। 2004 के अंदर Ebrahim Raisi को वहां की अदालत का Supreme Leader बनाया जाता है, मतलब कोर्ट का, जो कि डिसीजन देती है, निर्णय देती है। और वो इसीलिए वहां पर लीडर बने थे क्योंकि वहां के जो Supreme Leader थे खोमनेई, उनके काफी सरपरस्त ये माने जाते थे। खोमनेई के काफी नजदीक थे Ebrahim Raisi, इसलिए 2004 से लेकर 2014 तक वो उस अदालत के अंदर एक डेप्यूटी लीडर के तौर पर काम करते हैं। और उसके बाद में उनका वर्चस्व काफी रहता है, पॉलिटिकली काफी एक्टिव रहते हैं। लेकिन बात आती है 2017 की। 2017 के अंदर जैसे ही राष्ट्रपति के इलेक्शंस होते हैं तो यहां पर दो कैंडिडेट बहुत जबरदस्त तरीके से मैदान में उतरते हैं। एक तरफ तो है हसन रूहानी और दूसरी तरफ है Ebrahim Raisi. हसन रूहानी को इस इलेक्शंस के अंदर जो कि 2017 में राष्ट्रपति के चुनाव हुए थे उसमें जीत हासिल होती है और हसन रूहानी को 68% वोट उस समय हासिल होते हैं। लेकिन ये जो Ebrahim Raisi है इनको 37 और 38% के आसपास वोट हासिल होते हैं और चुनाव हार जाते हैं। लेकिन फिर भी इनका वर्चस्व कम नहीं होता है क्योंकि अलातुल्लाह जो खोमनेई हैं उनका हाथ इनके ऊपर है, होता है।
2019 के अंदर ईरान के चीफ जस्टिस बनाए जाते हैं Ebrahim Raisi. 2019 में चीफ जस्टिस बनने के बाद इनके निर्णय कई बार ऐसे रहे हैं जिसने ईरान को और भी मुस्लिम धर्म के प्रति कट्टर बना दिया। लेकिन फिर वक्त आता है 2021 का। 2021 के अंदर Ebrahim Raisi 2021 में Ebrahim Raisi आठवें जो राष्ट्रपति के इलेक्शंस थे, उन इलेक्शंस के अंदर उतरते हैं और जीत हासिल होती है। क्योंकि इस बार हसन रूहानी उनके सामने नहीं थे, हसन रूहानी के कैंडिडेट वहां पर उतरते हैं और Ebrahim Raisi को जीत हासिल होती है और वो ईरान के आठवें राष्ट्रपति बन जाते हैं। लेकिन सितंबर 2022 के अंदर, सितंबर 2022 के अंदर एक महिला है जिसने हिजाब ठीक ढंग से नहीं पहना था। मैं नाम थोड़ा सा भूल रहा हूं, है ना, अमा अमीनी उस महिला का नाम था। हिजाब ठीक ढंग से नहीं पहना था और हिजाब ठीक ढंग से नहीं पहनने के कारण वहां की जो पुलिस है उसने अरेस्ट किया और तीन दिन तक पुलिस रिमांड के ऊपर रखा उस महिला को। तो उस महिला की मौत पुलिस स्टेशन के अंदर होती है और उसके बाद में पूरे ईरान के अंदर प्रोटेस्ट होना शुरू हो जाते हैं। उस प्रोटेस्ट के अंदर पांच सौ इक्यावन लोग मारे जाते हैं और उसके बाद में Ebrahim Raisi की जो इमेज बनती है कि जो भी वहां के ईरान के लोग हैं उनको ही मार दिया गया है, पुलिस के द्वारा प्रदर्शनकारियों को मार दिया गया है, तो Ebrahim Raisi को एक टैग मिल जाता है कि वो ईरान के कसाई हैं। अब तो आप भी इस चीज से एग्री कर रहे होंगे। ये जो Ebrahim Raisi है, अब रिसेंटली क्या होता है कि अजरबैजान से लौट रहे होते हैं और वहां पर इनका helicopter crash हो जाता है। इसके पीछे इसराइल का हाथ बताया जा रहा है, क्योंकि इसराइल का कहना यह था कि ईरान इनडायरेक्टली और डायरेक्टली हेल्प कर रहा है हमास को, वहां पर फंडिंग कर रहा है, और इसीलिए ईरान और इसराइल के बीच में काफी कॉन्फ्लिक्ट भी होता है। एक बात और है, ये जो Ebrahim Raisi हैं, इन्होंने अपने आप को मोहम्मद पैगंबर साहब के जो पड़पोते थे उनसे रिलेट बताया, क्योंकि ये कहते थे कि एक शब्द ये काम में लेते थे, नू हाशमी। नू जो हाशमी है, एक शब्द ये काम में लेते थे, है ना। तो नू जो होता है उसका मीन्स होता है बेटा, हाश, हाशिम का बेटा, है ना, हाशिम का बेटा। तो मोहम्मद पैगंबर साहब जो थे उनके पड़पोते, उनके जो पड़पोते थे उनसे अपने आप को रिलेट बताते थे और कहते थे कि मैं पैगंबर साहब के उस जनरेशन से बिलोंग करता हूं। तो ऐसे दावे इनके थे। तो इसीलिए इनको जो इन्होंने काम किया था इसके तहत इनको तेहरान का कसाई जो है वो कहा जाता है। यूएसए ने पहले ही इसकी, इनके ऊपर प्रतिबंध लगा रखा था।
क्या वाकई में आप लोगों को लगता है कि आज Ebrahim Raisi की जो मौत हुई है इसके अंदर इजराइल का हाथ है? क्योंकि इंटेलिजेंस इनपुट, इनपुट्स ऐसा आज बयां कर रही है कि इजराइल के द्वारा कुछ जो स्लीपर सेल्स हैं वो ईरान के अंदर एक्टिव थे और उन्होंने पल पल की खबर रखी। और हो सकता है, मैं एक अज्यूम आप लोग को बता रहा हूं कि ईरान से जब इनकी यात्रा शुरू होती है तो फिर इनके हेलीकॉप्टर के अंदर हो सकता है कि कोई ऐसा इक्विपमेंट चेंज कर दिया गया हो जिससे टेक्निकल कोई भी एरर वहां पर आई हो और इनका helicopter crash कर गया हो। और खास बात है कि इनको ढूंढने का जो काम था वो रूस ने किया था और रूस और ईरान के संबंध बड़े जबरदस्त रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पर। तो मुझे आप लोगों के कमेंट का इंतजार रहेगा कि आप लोग मुझे जरूर बताइएगा कि आखिरकार Ebrahim Raisi की मौत कैसे हुई होगी। अगर आप लोग को लेक्चर पसंद आया है तो मुझे आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस यूट्यूब चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आपकी किसी टॉपिक की डिमांड है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।